सरसू का तेल हमारे स्वास्त के लिए बहुती लाबदायक होता है और अगर इसमें कपूर मिलाकर तोचा पर लगाया जाए तो यह और भी ज़्यादा लाफकारी होता है सरसू के तेल से ना सिर्फ हमारे सबजी अच्छी बनती है बलकि ये हमारे स्वास्त के लिए भी बहुती लाबदायक होता है इसलिए हम इसका परियोग खाने के साथ साथ दवा के रूप में भी कर सकते हैं इसमें कई सारे ऐसे पोशक तत्व हैं जो हमारे बालूव से लेकर हमारे शेयर की सारी तोचा को लाब पोचाते है ये एक बहुती अच्छा दर्द निवारक भी है जिससे गाठिया और कान का दर्द तक ठीक हो जाता है अगर इसमें कपूर के साथ मिलाकर लगाया जाए तो इसके बहुती ज़्यादा फाइदे हो जाते हैं तो चलिए जानते हैं सर्सो के तेल और कपूर के फाइदों के बारे में अगर कोई भी इंसान गाठिया से परेशान है तो उन्हें सर्सो के तेल में कपूर मिलाकर मालिश करने से अराम मिलता है सरसु के तेल की कुछ बूंदे थोड़ा बेसन और हल्दी मिलाकर अपने चेहरे पर लगाए थोड़ी देर बाद अपना चेहरा साप पाने से धोले इससे चेहरा साप होकर निखा जाता है सरसु का तेल का लगतार सेवन करने से दिल की बिमारी ठीक होती है सर्दियों के दिनों में सरसु के तेल में थोड़ी हींग, अजबाइन और लहसुन की कलियां डाल कर उसे गरम कर लीजिए फिर उससे कमर दर्द वाली जगा पर मालिश कीजिए ऐसा करने से आपका कमर दर्द ठीक हो जाएगा नवजार शीशु की सरसु के तेल से मालिश करने चाहिए, इससे उसे ठंड नहीं लगेगी सरसु का तेल तोचा के रोगों के लिए भी बरदान का काम करता है इससे दाद खाज खुजली जैसी परिशानिया का सामना नहीं करना पड़ता आग के पत्तो का रस, हल्दी, सरसु के तेल मिलाकर गरम करके गुणवुना रहने पर दाद खाज वाले जगा पर लगाने से वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे सरसु के तेल की मालिस बालों में करने से बाल स्वस्थ और लंबे होने के साथ सा जढ़ना भी बन हो जाएंगे रात को सोने से पहले पैरों के तलवों पर तेल की मालिस करने से आखों की कमजोरी भी दूर हो जाती है